लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें करें और डेल येट्ट अपडेंग करें और ये सब्सक्राइब करें आइटिन को सब्सक्राइब के लिए अल्ट्रा चनल्स के लिए्ट्धन हैं कर दो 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 झाल झाल लगता है कहीं आग लगी है आग तो लगी है गाड़ी चलाने वाले मन्जुनात के पेट में लगी है पेट में चुहे कूद रहे हैं इसलिए सारन बजाते हुए गार आ रहा है यह अगर घंटी बजाकर सरकार और लोगों को डर आएगा तो हम क्या कर सकते हैं इसके चक्कर में मैं भी डर गया और इडर भागा चला आया चाहिए बहुत दुखी हो गया हूं मैं यह लो आग नहीं लगी ना इसलिए इनको दुख हो हम आज तुम सब इतने उदास क्यों लग रहे हो दिखें दुनिया की सभी माएं खुश होती है जब उनका बेटा जील से छुटकर आता है लिकिन मैं कैसे खुश हूं अगर तुम्हारा बेटा सोचता है कि वो इस घर में रह सकता है तो वो गलत सोचता है उसने जिसका मर्डर किया है वो मेरी बेटी का पती था मैं कभी विश्वास नहीं कर सकती कि ये काम उसने अकेली किया होगा एक मा का दर्द आप क्या जाना उसे 35 साल पहले जन्म देने क अगर अभी तक तुम्हारे पेट का दर्द नहीं गया है तो तुम्हें अपेंडिक्स की प्रॉब्लम है जो होना था वह अब हो गया है तुम्हें विद्वा बना दिया फिर भी तुम्हें उससे लगाऊ है देखो तुम दोनों कुछ भी कहलो मैं उससे घर के अंदर आने नहीं दूँगा यह सब क्या है अभी तक आप लोगों का जगडाखत नहीं हुआ सिस्टर मागरेट आए बैठे सिस्टर आज चर्च में कुछ खास है क्या अगला अगला डायलोग क्या है दादा जी अना धाश्चरम के डूनेशन के लिए मैं आपसे कुछ पैसे लेने अच्छे हैं तुम दोनों का सालों पुराना जगडा फिर से शुरू हो गया अब अगली प्रॉब्लम होगी मंचुरात की देखना आते ही मुझसे कहेगी कि मुझे में रोल दे दो दादा जी अब आप ऐसा मत कहिए प्लीज मुझे नहीं लगता कि वह इतना बुरा अक्ट प्रिस करो अगर तुम्हारा पती इधर आया तो मैं उससे मार डालूंगा समझी उसके बारे में बहुत कुछ सुना है लेकिन मैंने विश्वास नहीं किया उस आटो ड्राइवर सुगू के साथ तुम्हारा क्या संबंद है मैं पूछ रहा हूं उस सुगू के साथ तुम्ह बूलना पड़ेगा किसी भी हाल में भूलना पड़ेगा इस खांदान की इसतब बचाने के लिए तुम्हें उसे बूलना पड़ेगा नहीं दादाजी यह मुझसे नहीं होगा क्यों नहीं भूल सकती की उसका बच्छा मेरी कोख में पर रहा है बूलने के लिए मुझे दादा जी तो इतने दिनों से मुझे धोका दे रही तुझे तरफदारी मत कीजिए तुम क्या समझ रहे हो यह तो हमारे नए ड्रामा का ड्यालोग बहाँ अपरे आपने मेरी पीदी पर शक्या यह अच्छी बात नहीं है मुझे किसी ने बताया नहीं कि वो नए ड्रामे का ड्यालोग था दादा जी पिछले साल की तरह आप भी इस साल ड्रामा करने वाली हैं क्या सिर्फ इस साल ही नहीं पिछले 23 साल से हमारा ग्रूप हर साल ड्रामा करता आया है अगर इस साल मैंने ड्रामा नहीं किया तो मेरे फ तो फिर मैं जंगली सुवर का क्या करूं है जंगली सुवर हाँ हमारे ड्रामा का नाम जंगली तो आप उसे जंगल में ले जाइए और छोड़ दीजित वह अच्छा होगा थोड़ा और सामर्दो ना ठीक है तो ने हैं ने कितनी सारी ड्रम सिक्स डाल दी आप मेरे अंकल से मतद्द लीजिए ना इसमें क्या गलित बात है मैं भी यही सोच रहा था ट्रेन से टकरा कर दो लोगों की मौत पचीस लोग गायल क्या आप मेरी मां से कह देंगे कि वो भी मुझे मेरे दादा जी के घर ले जाए हाँ हाँ जरूर मैं बिल्कुल कह दूंगा तुम अपनी मा को बुला मां आपको फादर बुला रहे हैं इधर आओ हॉस्पिटल में दादा जी से मिलते समय इसे साथ लेकर जाना यह उधर शानत नहीं रहेगी आप समझती क्यों नहीं है यह सब तुमने ही कहना उनसे कहने के लिए तो महारा पती अब ठीक से काम कर रहा है ना हमेशा की तरह शराब पिकर बेहुश पड़ा रहता है जब दादा जी दिमार थे तब मुझे बहुत परिशानी हूँ अब उनकी तव्यत काफी ठीक है और उन्होंने ही मुझे हिम्मत दी क्या वो ठीक तो हो जाएंगे ना फादर मैं आज जॉक्टर से मिलता हूँ फिर तुम्हें बताता हूँ कर दो हम लादंगे ना जॉक्टर से मिलता हूँ जुम्हें अजचे यजचे अजचे मिलता हूँ परिशानी हूँ परिशव परिशव थे खूँ़। यह सर्विस मेरी तरफ से सभी पेशेंट्स के लिए है हमें इनके लिए फंड्स जम्मा करने होंगे इसी के लिए मैं प्लैन कर रहा हूं आपके परिवार के सभी लोग एक ड्रामा ट्रूप से जुड़े हुए हैं इसलिए आपके बॉस ने मुझे यहां भेजा हमारा जंगल ना पूरी तैरह से तयार हो गया है हम कर सकते जंगल नहीं होगा इस में सोड़ामा नहीं चलेगा हम बाइबल से कहानी लेकर द्राम करेंगे मैंने सोचा था कि हम एक light and sound शो करें यह कैसा शो है हां बता ही कैसे तुम नहीं जानते यह ड्रामा की तरह ही होता है एक ग्राउंड में अलग-अलग जगहों पर scenes होंगे lights और sound होंगे और film के जैसे ही visual magic होगा यही है light and sound शो हमें चर्च से advance मिल जाएगा नया drama करने की क्या जरूरत है हमें लोगों से donations मिल जाएंगे artist को हम उसी में से थोड़े पैसे दे देंगे मेरी बात सुनिये सणी sorry father हमें कितने शो करने पड़ेंगे देखिए मुझे तो ऐसा लगता है कि इससे हम सब की problems दूर हो जाएगी कम से कम 10 से 20 शो तो होंगे यह इतना ज्यादा भी नहीं है हम इतने शो तो करी सकते है हाँ मन्युनात सही कह रहा है हमारे लिए भी एक सर्विस की तरह है अब इसके लिए हमें लोन के लिए अप्लाई करना पड़ेगा है ना फादर वैसे यह बाइबल की कहानी का सब्दिक क्या है भीश्म की शपत बेवकूफ का बेवकूफ ही है यह अरे वो खाना खा रही है अपना टेफन बॉक्स खा लेना बिल्कुल कुछ माँ छोड़ना ओके टाटा वर्गीस देखो वह आ गई जाओ जाके अपना मेजर्मेंट उसे देदो हमारे मेजर्मेंट ने उसे कोई दिर्चस्पी नहीं है कुछ सेलेक्टेट लोगों की ही लेती है उसे मेरे बारे में पता नहीं है उससे पूछने वाला भी कोई नहीं है इसलिए उसे डर भी नहीं है तुझे पता है इस देश में यहीं एक काम सबसें अच्छा है ना तो कोई स्ट्राइक होती है और ना ही कोई नौगरी से निकाल सकता है देखो वो और अपने पती की मौत के बाद बड़ी मुश्किल से अपना परिवार चला रही है इस बिचारी का नाम किसी आत्मी के साथ जोड़कर इसे बदनाम मत करो तुझे उससे इतनी हमदर्दी क्यों हो रही है लगता यह ज़रूर रात में उसके घर जाता है एस हदे लुए के डärिक्टर है फादर सनी जीसस कबले होगा तो सूपर हैं पर मैंने चुरा है कि जीसस के रोल के लिए उन्हें अभी तक कोई मिला करने प़िए डादे ची को को वो देकर आपके फैन्स यहां कर तमाशा करें वैसे मुझे यह नहीं पता कि उनके मन में क्या चल रहा है लेकिन मेरा मानना है कि जीज़स के रोल के लिए चेहरे तेज होना चाहिए वैसे मैंने एक शो देखा था जिसमें उस आदमी ने जीसस का रोल किया था मेरे ख्याल से वही इस रोल के लिए सही होगा तो जाओ जाकर उसे बात करो और एग्रिमेंट बनवालो रहसल शुरू करने के लिए हमारे पास ज्यादा समय नहीं है समझे मैं कल पर जाकर उस आदमी से मिलता हूँ आपके पास वक्त है तो जरा स्क्रिप्ट देख लिए हाँ चलिए देखते हैं मुझे पहले नहाना है मंजुनात तुम पहले केले के पेड़ों को पानी डालो ओपर वाले यहां तो ऐसा लग रहा है जैसे मैं धंकल से आग बुजा रहा प्रेज दे लौड फादर कैसे हैं आपको हमेशा खुश रखे आपके पती घर पर है वो अंदर है लेकिन क्यों उसे जामा के लिए बुक करने आये हैं हाँ जीजस का रोल तो वो जरूर करेंगे लेकिन फादर उन्हें पहले पती का रोल तो ठीक से करने को कहिए घर के जि अब लाती हो कि अधिस आदमी के बारे में कहा था ना वहीं कि क्या कहते हो सही है ना एकदम हम अखेर मैं मंजुरा थो इंसान है या पहार जीजस का रोल करने के लिए हम जिन से मिलने आये थे क्या वो आप ही हूं पिछले चार सालों से मैं ड्रामा नहीं कर रहा हूं अभी थोड़ा दूबला हो गया हूं पिछले साल मेरी तबियत खराब हो गई थी बहुत सारे डाक्टरों ने मिलकर मेरा एक साथ ट्रीटमेंट किया था इस वज़े से मैं मोटा हो गया वैसे ड्रामा क्या है और रोल क्या है दरसल ये ड्रामा नहीं लाइट एंड साउंड शो है और हमें बिलकुल जीजस के जैसा दिखने वाले कादमी चाहिए था और मु कड़ी का क्रास टूट जाएगा हमने यहां आकर आपको तकलिफ दी हम माफी चाहते हैं तो यह और बगबग करेगा कि यह लो हमने बहुत लोगों को देखा लेकिन उस रोल के लिए मेरे दाड़ी के विज़े से मैं शायद बिलकुत सही रहूंगा मंजुनात दाड़ी रखने से कोई क्राइस्ट का रोल नहीं कर सकता उसके चेहरे पर तेज होनी चाहिए आंखों में शांती हो और उसके हाव भाव दिव्वे होने चाहिए समझ गया हम यह प्रोग्राम किसी नेक काम के लिए कर रहे हैं और वैसा आदमी इश्वर हमें जर में आदमी नेक काम की खाव भाव प्रें यह देख के ऐसा लग रहा है कि साक्षा जीजस हमारे सामने आ गए है उसकी वेशबुशा देखी आपने ऐसा लग रहा है जैसे वो कोई साधू हो तुम जाकर उसे अपने ड्रामा के बारे में बताओ जा मेरा नाम मंजूनात है पासवाले गाम के ड्रामा ग्रूप का एक आर्टिस्ट हुमें और वो फादर सनी है फादर पूछ रहे थे कि क्या आप हमारे ड्रामा में क्राइस्ट का रोल करेंगे कि लगता है यह को बहुत बड़ा संग्यासी है क्या जब आप दिया जब मैंने पूछा कि क्राइस्ट का रोल करेंगे आप तो वह सिर्फ हांसे भादर उनके मन में क्या था मैं समझ ही नहीं पाया भाई बेटा उस आदमी का नाम क्या है वो जो खड़ा है उसका क्लीटस है मतलब वो भी क्रिश्यन है ना लेकिन बात क्या है यहां आओ आप इतने पैसे देंगे तो भाई राजी हो जाएंगे अगर वो राजी नहीं होंगे तो मैं उन्हें समझा लूंगा कैसे लेकिन कुछ कंडिशन्स हैं क्या उस ड्रामा में मुझे भी एक रोल देना होगा यह कौन सी बड़ी बात है तुम्हें भी मिल जाएगा और मैं अ जाकर उनको राजी करता होंगा ठीक है है मुझे लगता है कि वो उसे राजी करवा देगा हमें प्राल सुझ एपको नैयरा थो जाएपको सिया जाता है हमें मुझे डिल्फ्यागा नंको बूर राजी होग है सोरी कर दो कि तुम्हें यहां कि क्या ज़रूरत थी कॉलेज बंद हो गया है और मैं तुमसे मिलने आया हूँ फादर सनी के हाथ पैर पड़ा तब चोटा सा रोल मिला है मुझे देखो जिस तरह हम कॉलेज में मिलते हैं उस तरह से यहां नहीं मिल सकते यहां मेरे दादाजी दादी सब अच्छी बात नहीं अब जाओ अरे सुनो मेरी बात तो सुनो तुम यहां नाम क्या है तुम्हारा अलेक्स साइमन बेटा आते बात करने के लिए तुम्हें हमारे मास्टर की बेटी ही मिली एक चुटा सा डाउट ता वहीं क्लियर कर रहा था अच्छा मैं चलता हूं ठीक ह बहुत बगबग करती है तुम दोनों इसकी बातों के ध्यान मत देना क्या मारिया तुम ने तो बहुत शांदार इंटर ली ओ वो सीरियल के डायक्टर की कार है मेरी पिता जी मौनिंग वkiem करने के लिए कार ले गए वख लेके मॉरिक पर जाते हैं नहीं घ्राउंट टकार ले जाते हैं फिर घ्राउंट पर मौक करते हैं मैं राद भर शूट क वादर क्राइस्ट के बारा शिश्यों का रोल करने वाले तो आ चुके हैं पर यह अभी तक क्यों नहीं आया अरे आप इतना टेंशन क्यों ले रहे हैं मंजुनाथ उसे लेने गया है अगर वो नहीं आये तो ऐसा कैसे कर सकता है वह एग्रिमेंट साइन किया है उसने आर्टि लो ग्रइस्वी अगे यह क्राइस्ट के रोल के लिए बिल्कुल सही है हाँ हाँ सब को दो केक और वाइन सबसे पहले क्लीटर्स को दो नहीं भाई से बिल्कुल नहीं चुएंगे आप ठक गए होंगे जरा आराम कर दीजिए अरे मेरा मूह क्या देख रहे हो लेकर जाओ इन्हें कि अध्याइब कि अध्याइब कि अध्याइब करना चाहिए था आपने उसे दे दिया अब तो इश्वरी हमें बचा सकता है इसमें आपको क्या प्रॉब्लम है नहीं मैं इस ओल्ड मैं गिटप में जाओंगा तो मेरे करने वाला हूं हाँ लेकिन यह बताइए क्लीटस जो क्राइस्ट के रोल के लिए है क्या वो ठीक से अक्टिंग कर पाएगा मुझे तो वेक्टिंग में नयाद मी लग रहा है वो स्टेज में पूरे टाइम के लिए खड़ा हो पाएगा अब देखिए अब उसे कोई ज्या गरजने से भी ज्यादा जोरदार होनी चाहिए पादर वह क्राइस के रोल की जो क्लीटस आया है ना वह उन बारा शिशों को मार रहा है लेकिन क्यों कि उसके बैग में जो शराब की बॉटल थी वो किसे ने निकाल के पी ली अगर हम लोग वहां जल्दी नहीं पहुंचे वह यूदा इसको मार डालेगा चोरी करेगा रही कि नहीं की नहीं नहीं की बटाव किस ने चुराया य यह सब कुछ बरदास्ट कर सकते हैं लेकिन चोरी बिलकुल नहीं मैं किसी को नहीं छोड़ूँगा सब को मार दूँगा किसमें चुराई फादर आप ही समस्या का हल कीजिए मेरा बैक खोल कर किसी ने बोतल चुराई मुझे अभी पता लगना चाहिए नहीं तो इन 12 शिश्यों को मैं मा डालूँगा फादर समस्या मैं नहीं ये लोग खड़ा कर रहे हैं इनकी मज़े से भाई का बोटल बर्बाद हुआ अब इनका बोटल यहां कहा मिलेगा भाई को सिर्फ दो पर में शराब पीने की आदत है अब वो क्या करेंगे बताइए फादर आप मेरी बाद ध्यान से सुनिये मेरे बैक से किस ने बोतल चुराई है मुझे अभी के भी जानना है आप लोगों के कहने से मैं क्राइस्ट का रूल करने के लिए राजी हुआ न मैं यहां के पुलिस च्रशन के कई पुलिस वालों को जानता हो उनके पास फूखने वाली मशीन है, मैं सब को मशीन में फूखने को कहूँगा, तुम इदर आप, साथ छोड़ो, ओ, मर गया, अरे इसके मुझसे कितनी बदबु आ रही है, ये लोग कभी ब्रश नहीं करते क्या, अरे इनी कमीनों ने मेरी पूरी बोतल गटा कली, एक दम से नलायक है ये, अगर इनोंने फिर ऐसा किया तो मैं इनकी जुबान खीच लूँगा, अब बस करो क्लीटस, अरे फादर मैं इनके साथ आक्टिंग कैसे कर सकता हूँ, कहां से पकड़ कर लाए इन बेवकूफ नलायकों को, चलो, बाई, कहां जाना है, चलो देखते हैं शरा आप कहां मिलेगी, वेकिन आपका व्रैंड तो महंगा है, आसपास कहीं मिलिटरी कैम तो होगी ना, अब किसे नहीं जानते, मैं इसे बहुत अच्छा तरह से जानता हूँ, ये क्लीटस जो है बहुत खतरनाक क्रिम्नल है, अच्छा पी मारपिट करने के बाद समुद्र में ना आता है अब लोग इससे डरते हैं अच्छा होगा इसे कुछ पैसे दे के भेज़ दीजिए तो क्या कह रहे थे आप चेहरे पे तेज है शांत स्वभाव का है बेस्ट क्राइस्ट है आप आर्टिस्ट हैं हाँ बिलकुल है अच्छा यह बता यह यहां आसपास मिलिटरी कैम्प के बारे में क्यों पूझ रहे हैं शराप तो आपको कहीं भी मिल जाएं अरे वहां ओरिजिनल मिलती हैं अब मैं समझा तुम्हारी बात में मतलब यह साइकल लो और सीधा जाओ अच्छा घर है वह एक एक मिलेटरी मैंन की बिदवा है उसी का नाम सनम है मुझे यह नहीं पता कि वह आपको शराप देगी है नहीं फिर भी आप लोग जाके एक बार ट्राइ कर सकते हैं शायद तुम लोगों किसमत अच्छी हो और वह तुम लोगों को दे दे भाई यह लड़की बड़ी सुंदर लग रही है यह ड्रामा गुरुप के लोगों का ट्रेस सिलती है आप लोग जो ड्रामा करने वाले हो उसके लिए एक दम सही है एक बार पूछ के देखो अगर राजी हो गई तो मस्ती करो वैसे इस आर्टिस का नाम क्या है क्लीटस क्ल क्लीटस को जीसस के रोल करने के लिए पूछा तब वो बुरी तरह से हस रहा था अब मुझे सौन में आएगी क्यों हचरा था आगे लिखो मेरी सहेली वो सुबह सुबह घर से बाहर गया और शाम को देर से घर लोटकर आया यह कैसी अग्रिमेंट तुमने टाइप की है अगर हम क्लीटस को जाने के लिए कहेंगे तो हमें उसे मुमांगी रखम देनी पड क्लीटस को यहां से भेजना नहीं चाहता उस रोल के लिए नया आदमी ढूड़ना हमारे लिए बहुत मुश्किल होगा हमें क्लीटस को किसी भी तरह एक अच्छा इंसान बनाना होगा वह शरीफ आदमी है नहीं वह तो शैतान है हर इंसान के दिल में ईश्वर और शैतान होते हमारी हरकते ही हमें इश्वर या शैतान बनाती है क्लीटस को हम सुधार सकते मुझे बहुत जोर से बताओ ज्यादा मार किसे लगी है पैत्रोस या यूदस को उस आदमी की वज़े से देखो सब लोगों को चोट लगी हुई है उसने इन्हें इसलिए छोड़ दिया क् कि यह जीजस के पिताजी करोल कर रहे हैं उस आदमी में रहम नाम की कोई चीज नहीं है उसे सिर्फ लोगों को बेरहमी से मारना आता है आखिर एक गुंड़े के साथ हम लोग एक्टिंग कैसे कर पाएंगे बहुत मुश्किल काम होगा देखो जिस तरह उसने तुम लोगो कि नहीं सिक्ते क्यूं कर रहे हैं भाई सर्फादर और मास्टर ँर रफेल के बारे में गुछ भी नहीं पता था तब मास्टर रफेल में शुरुवाद से एक्टिंग सिखाते थे दीखो कैसे दर नहीं लगता मैंने जिंदगी में ऐसे बहुत से गुंड़े देखे हैं अगर अपने कोई भी को आटिस्ट पर अगर हाथ उठाया तो अंजाम बहुत बुरा होगा तुम अपनी यादत छोड़ दे कि नहीं हो भाई शू शू देखो इस बार तो हमने उसे माफ कर दिया ठीक है लेकिन उसने अगर फिर से ऐसा किया ना तो यहां पुलीस है और दूस के अंदर आ सकते हो कि यह बहुत हिम्मत वाली है हुआ है क्या हुआ सिस्टर आपको किड्नी स्टोन है क्या नहीं लेकिन आज में अपनी किड्नी खो चुकी होती है तुम कोई साधारन रोल नहीं कर रहे हो यह उसका रोल है इसने प्यार बाटा और अपनी कुर्बानी देकर इस पूरी दुनिया को संभाला था देखो जब हम कोई रोल करते हैं तब हमें उस रोल में घुस कर उस आदमी की हर आदत को सही धंक से अपनाना चाहिए समझ गये तुम तुमारी ये जो शराब पीने की आदत है ना इसे छोड़नी होगी मेहरबानी करके मेरे भाई को उनके पिता से अलग मत कीजिए चुप रहा तुम सभी पीने वालों को कोई न कोई बहाना चाहिए होता है देखो क्लीटस तुम्हें यादत छोड़नी होगी फादर आप ये बताईए कि आप बाईबल का वचन पढ़े बिना कभी रह सकते हैं क्या बताईए नहीं रह सकते हैं अच्छा मैं समझ गया तो तु ही क्लीटस को बिगाड रहा है इस कैम के अंदर शरापीना मना है मैंने कह दिया तो बस मेरे एक सवाल का जवाब दोगे हैं तुम बच्पन में कभी चर्च गये थे गया था ना फादर कब गये थे मैं अपने टीचर को मारने के लिए स्कूल गया था लेकिन वो चर्च में था मैंने उसे चर्च में ही मारा था फादर काबिले तारीफ काम है तुमारा देखो क्लीटस मैं तुम्हें एक बात साफ साब बता दूँ अभी तक तुम क्या थे तुम कैसी जिन्दगी जी रहते ये सब मुझे नहीं जानना आज से तुम्हें एक नया इंसान बनना होगा और एक अच्छा आर्टिस्ट बनने के लिए सबसे पहले एक अच्छा इंसान बनना पड़ता है तभी तुम अपनी कला को सही ढंक से अंजाम दे पाओगी समझ गे इसलिए तुम्हें बीते हुए कल को भूलना होगा आज से रहरसल शुरू हो रहा है थाल शुक्ति बनना इसलिए थाच्छ का आच्छ का आच्छ थाच्छ स्थार थाच्छ सुनो तुम यह डालोग प्राउम्ट करो तुम इधार आओ हाँ वो एक दांसर है जो अपनी आशों से क्राइस्ट का पैर दो रही है अपने बालों से पैर पुछो यह आदमी एक धोके बाज है यह आदमी धोके बाज है यह औरत जो क्राइस्ट के पैर धो रही है वो एक पापिन है क्यों मेरी बात से सहमत हो या नहीं बताओ क्या इसे पैर धोने का हक है क्लीटस तुम उठो और अपने डैलाग बोलो तुम बच्चला नहीं रहा थो तुम यहां क्राइस्ट का कर रहे हो तुम जीजस हो तुम उस यह से नहीं पूछ सकते हो उसे माफ कर दो दरसल क्लीटस को उतना एक्सपिरियंस नहीं है सब ठीक हो जाएगा क्लीटस मैं बताता हूं कैसे करना है जीजस यह उनको देखकर फिर से कहते हैं कि जिसने पचास और पांच सो कर्ज दिये थे अब बोलो मेरा भी मूड नहीं है बाद में ट्राइए करूंगा मुझे नहीं लगता कि यह ठीक होने वाला है अभी भी देर नहीं हुई है मुझे जीजस का रोल कर रहे दो फादर आपने का था कि मुझे भी एक रोल मिलेगा तुम सकेवुस हो ना सकेवुस वो तो फिल्म का नाम है नए ने ने जब क्राइस्ट भीड में चल रहे होते हैं उस वक्त सकेवुस को जीजस को देखने के लिए एक पेड़ पर चड़ना पड़ता है वही सकेवुस है य भाई मुझे भी एक रोल मिल गया पर चड़ने का रोल है सके वो उस कुछ एक काम करता wishing पेड़ पर चड़ने की प्रेक्टिस करता हूं और सांथ में लड़ल को पहने देख रहे ले काई आ पानी को जब मेरी दादी बहुत वीमार थी तब भी हुसे मैने पानी नहीं दिया तो फिर इसे क्यों दूँ भाई जब वो रिहरसल में आपके पैर धोनी आएगी तुसे जोर से एक लात मारना गमन चूर हो जाएगा उसका सबको ड़ती रहती है उसे सबक सिखाना ही बढ़ेगा भाई एक लाफा लगाना उसके पीछे मैं उसे अभी मारूं अभी मारेंगे और नहीं तो क्या है अब है है अब है इस फिस्ट्र पर कुछ तुम्हें गिन्मोनी हर्कत कैसे कर सकते हो तो फिर से करूं क्या देख़ा लुब कर दो फिर अधिने तुम्हें तेखो अगर तुम कैम के अदर औरतों की घजट नहीं करोगी तो तुम क्या करोगे मुझे उंगली दिखा कर बात नहीं करना नहीं तुम्हें तुम्हें लज़े मरूंगा चल को लड़के का मुः कु ज्याधा री चलता है वह अशा ही जब आपने खुद यहां कर मुझे आने को कहा मुझे यह उम्मीद में थी ऐसा नहीं है मुझे बहुत मुश्किल से रोल बिला यह लो तुम इस ड्रामक के क्लीटस हो ना तो चलो जीप में बैठो सिर्फ में क्यूं बैठों वो क्यूं नहीं बैठेंगा ताश खेलने के वज़े से नहीं लेके जा रहे हैं तुम्हें डी वाइस पी साइमन साब तुमसे मिलना चाहते हैं ओ ऐसी बात है वह पिचारे बेकार में क्लीटस को ले गया है कि यह देखो मेरे सामने कौन खड़ा है जीसस क्राइस तुम्हारे पास और कोई काम धंदर नहीं है तुम्हारे बेटे के पास भी काम नहीं जो से आक्टिंग करने के लिए भेजा अरे वह बच्पन से बहुत जिद्दी है उसके मन में जो आता है वही करता है हाँ किसी की भी नहीं सुनता सर आपने मुझे क्यों बुलाया बताता हूँ लो ये लो रहने दीजे सर हाँ मुझे पता है कि तुम मुझे नराज हो इसलिए तुम मुझे अभी तक मिलने नहीं आएगा सर मैंने कभी नहीं कहा कि सभी पब्लिक इशू बन चुका था, भगवान भी चाहते, तुन्हें बजा नहीं बते हैं, सर उसके बाद वो लोग आपके बदले जेल गए, नहीं तो फिर आपको जाना पड़ता है, छोड़ो पुरानी बाते हैं, तुम्हें अगर पैसे चाहिए, तो घरा के लिए जाना, अभ मुझे एक रास्ता मिला, और मैं खुशी से उसके लिए राजी हो चुका हूँ, और सर अभी जेल जाने के लिए कोई भी नहीं बचा है, सिर्फ मैं ही अकेला बाहर हूँ, मुझे जाने दीजे सर, मुझसे पंगा लेके कब तक बाहर रहोगे तो, क्यो भई, तुम तो मुझा कर रहा था, सर मैं भी मजाक ही कर रहा था, अब आप इस क्लिटर्स के बारे में इन साहब को जरा बता ही दीजे सर, शराब कितनी महंगी मिलती है, ये क्लिटर्स अच्छी तरह जानता है, क्या सर सिर्फ इतनी ही बची है, सर अगर आपको एतराज ना हो तो मैं इसे पीनू सर, अब मैं जा रहा हूँ, इतना काफी था, अब बस भी करो, भाई, मास्टर जी ने बताया था कि आपके बालों का ख्याल रखना बहुत जरूरी है, भाई, आपके बाल लंबे होंगे, मुलाइम होंगे, अच्छे होंगे, स्टेज पर उड़ेंगे तो अच्छे लगेंगे ना भाई, ये बाल मेरे भाई के जान है, मैं इनके बालों को इसी तरह से धुवा देता हूँ, मार्डर क्राइम से बचानी के लिए गाओं में हम धुवा फैला देंगे, और उसके बाद उसे बहुत जोर से प्यास लगी, फिर वो पानी की दलाश में उधर गया, पानी यहां पर रखा हुआ है, अगर प्यास लगेगी तो किसी से पूछना मत, लेकिन उसे पानी दिखाई नहीं दे रहा था, भाई, ये गाड़ी तो किसी और रूट पर जा रही है, भाई, किसी भी रूट पर जाने तो हम सही हैं, बस इतना ही काफी है, सिस्टर, सिस्टर आप उस बेशर्म आदमी से क्यों बात करती रहती है, अब उसमें अंजाने में मुझे मार दिया, तो इसके लिए हंगामा कड़ा करने की क्या जरूरत है, अंजाने में नहीं, जान मुझकर मारा था, मैंने खुद देखा था, देखो बैटी, चाहे डंप और आटो से टकराया, या आटो जाकर टंपर से टकराया, नुकसान आटो का ही होता है, हमारा ड्रामा सफल हो जाए, इसके लिए चौड़ी-चुरी बाते नजरनास करनी पड़ेगी, चलो चलते हैं, भाई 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 आपके दोस्त का फोना भाई हाँ हलो हाँ सच कह रहे हो कब आए पैरूल पर क्या कहा छोड़ दिये हाँ अब तुरंत यहां आजाओ हाँ ओके क्लेटास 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 क्लास क्लेट अई ख़ी आ थे कुछ भी यह पतला आई अब करके कहीं करें तो को मेरे साथ यहीं पर रहेंगे, इन लोगों के लिए भी खाना बनाना, खास कर इस मोटे के लिए, यह दो आदमी के बरावर खाना खाता है, यह सब मेरे दोस्त है, यह उडूंगो साली है, यह मार जोसफ, यह साहिब, और यह पोडिय, अगर मैं इन्हें किसी को धमकाने के देखा है क्योँ अ हाँ, अईसा होता रहा तो हमें सेंट्रल जेल में ट्रांसफर कर देंगे, क्योंने हम अपने ड्रामी के टाइटल को जीजस के हिस्टी से murder तेला हिस्ट्री द्रामी में बदल देंशा जिन्दगी के मजेल जिन्दगी के मजे लो, फादर Getting तेंक्ते मजेलो फादर नी तो कितना परशान कर रहे हैं कैसे रुको उनको श्रीनी भाई हमें बहुत परशानी हो रही जाकर बंद करने को बोलो इन मुझसे सीनियर ये पंचेपन है तुम इसी से बात करो ना मैं उन्हें जाकर बताऊंगा तो मेरा रॉल कोन करेगा यह लोग उनसे बात करने वाला सही आत्मी आ गया मंजू भाई आप जाकर उनसे कहिए कि हमें परिशान ना करें उनकी वज़े से हम डायलोग की प्रैक्टिस मत भूलिए कि यह स्टेज हम जैसे आर्टिस्ट के लिए बहुत पवित्र जगह होती है हम पूजा करने के बाद ही स्टेज पर चड़ते हैं और आप लोग इस तरह की हरकत वहां कर रहे हैं कला के जरीए जीने वाले एक अच्छा इंसान ऐसा कभी नहीं कर सकता मझो नात में बहुत डाट रहा है सब के सब बिलकुल चुपो गए पर की जिनदगी चार दिन की जिंदगी तो जिंदगी के मजे लो ओई जिंदगी के मजे लो आप लोगो ने उसकामजोरी का सै इस्तिमाल किया अब मैं खड़ी हो के पूरे दिल से क्लीट से माफी मांगना चाहता हूं बहुत दिनों से जो मेरा फायर इंजन था रहा वो आग नहीं बोजा पा रहा था और उस वज़े से मैं पापी बन गया उस दिन आपके बैग से शराब की बोतल चोरी क्यों ही थी ना तूने मेरी शरा और तुम डर गया तुम्हारी आखों में आसु भी है बोच लो इसे मेरी शराब मेरी आशु के साथ बहा गई यह लो तुम्हांस एसे नहीं जा सकते पिलाओ भई लेकिन इस तरह मैं नहीं पीता नहीं पीता हूं मैं सब मेरी गलती है मैं को सूरवार हूं जब तुमने हंगामा मचाया था सब लोग यहीं चाहते थे कि तुम्हांसे चले जाओ लेकिन मैंने सुना नहीं मैंने सोचा था कि तुम सुधर जाओगे और एक अच्छे इंसान बन जाओगे एक बात ध्यान से सुन लो यह ड्रामा का स्टेज मैंने पी कर मस्ती करने वालों के लिए नहीं बनाया है समझ गए वैसे तुम कभी सुधरने वाले नहीं हो यह बात मुझे समझ में आ चुकी है तुम अगर हमारे एग्रिमेंट के मताविक मुझे पर केस करना चाते हो तो कर सकते हो पर तुम्हें यहां से जाना होगा सही कहा आपने मेरे लिए यह जगे सही नहीं है मैंने पहले भी आपसे कहा था कि मैं इस काम के लिए सही नहीं हूँ आप लोगों नहीं मुझे मनाया कि मैं इस रोल के लिए ठीक हूँ मैंने भी एग्रिमेंट पनाई है कि आप मुझे यहां से जाने के लिए नहीं कह सकते, लेकिन आपको डरने की ज़रूरत नहीं, आपने जो पैसे दिये थे, वो मैंने दोस्तों के परिवार वालों के लिए दे दिये, वो लोग मेरे लिए जेल गये थे, जब वो जेल से साकिर हुसेन का कैसे रहेगा, जाओ जाकर हमारा सामान लेकर आओ, क्लिटस, उसका नाम साकिर हुसेन नहीं है, सक्यवूस है, अरे जो भी नाम हो, मुझे कोई परिक्षा थोड़े ही देनी है, फादर, मैं आपको एक नसिहत देता हूँ, कुत्ते की दुम को नली में डाल क सीधा करने कोशिश नहीं करना, दुम नहीं नली टेड़ी हो जाएगी, अब मुझे ड्रामा में एक्टिंग करने का कोई शौक नहीं है, मुझे भी शौक नहीं है, भाई, जरा उदार देखो, क्या हुआ, भाई, उन लड़कियों को देखकर रुप गया, भाई, लड़कियों को देखकर रुप गया, अब मुझे गुस्ता मत दिलाओ, ठीक हो तो, अम लगों को कैसे देख रहा है, चलो जाओ यहां से, मुझे, क्या कर रहा है, यह तरह क्या है, यह तरह क्या रहा है, मेरे बेची, जा पान मेरे बेची, मेरे बेची, हमाँा डी में लुप रिल किलेगे दो चार्पी बेली में ती में ती में ती में ता जसा, जसी हुआ. जब बुलोड़ इस बिलाए और बुलोड़ तेव के लिए बुलोड़ा और रही हुआ कि अगर वो सही वक्त पर नहीं पहुंचते हैं तो मेरी बेटी कि इश्वर नहीं उसे सही वक्त भेजा था कि अरुवर नहींöttे हैं जगर यो सही वक्त कि फादर मुझे लगता है कि उसे माफ्स कर देना चाहिए और प्ले में एक और मौका देना चाहिए सकेवुस मेरी बात ध्यान से सुनो आज मैंने तुमारे घर में रहने का फैसला किया है पहले तुम नीचे आओ पादर बोलो साकिर हुसेन के हटी तूट गई है बुठो और चलो तुम्हें और कपड़े सीने पड़े हिए हम बाइबल की कहानी पर ड्रामा कर रहे हैं मैं बाद में तुम्हारे सारे पैसे चुका दूँगा ठीक है चलता हुए एक चाय दे हुए तुम कहीं चले मत जाना वक्त पर वहां पहुंच जाना केला खाने के बाद ही उदर आओंगा पैसे दिये इसके मैंने कि जब से हम यहां हैं अपने पैसे खर्च नहीं कि अपने वाइव उनके दूर्चों से खर्च करवाएंगे कि देखो अगर आप लोगों को ड्रामा के लिए ड्रेस का नाप देना तो बिंद आज जाएंगे हम लोगों को कोई अतराज नहीं है वैसे उसे बाहर वाले ज्यादा पसंद है उसे किसी ने परेशान किया तो याद रखना हाथ काट दूंगा उसका कि अगर देखो कितना विल्लाज जा रहा है कि मार खाके जाएगा वो यहां से क्या मैं तुमसे मिलने आ सकता हूं इसने तो मूँपे परदा लगा दिया अगर तुम्हें वह औरत पसंदना तो चिंदा मत करो थोड़ा सब्र रखो बहुत आसानी से तुम्हारे हाथ आ जाएगी वह सिर्फ सामने सतिसावित्री बनती है पर है नहीं इसे रखो और पहले खाओ खालो चलो पूरा खाओ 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 पीटा परगीश उदर देख लगता है क्लीटर्स ने काम कर लिया और हम लोग हाथ मलते ही रहे गया है आज हम इसे छोड़ेंगे नहीं तुझरा यहीं रूप मैं देखता हूं चलो निकले आंसे मुझे जाने को मत कहो मैं कबसे तुमसे मिलना चाहता था मुझे मत निकालो कहो तु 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 तुम्हारे पर पकड़ो मुझे यहां से निकालने की कोशिश मत करना पुली ट्रस को आते हुए देखा था मैंने यहां उसे चुआ हाँ चुआ हाँ चुआ मैंने नहीं उसने मेरे गाल को चुआ है देख ले ना में उसे चुढ़ूंगा नहीं इससे पहले कि कोई देखे सागिल हो बढ़ जाओ कि लगता है वो सो गई कि आ कि मैं यह का कि आ मुझे बचा लीजी गुरू यह औरत वेश्य वृति का काम करती है ऐसी औरतों को मुशा के मुताबिक पथर फेक कर मारना चाहिए तुम क्या कहते हो बोलो जिसने कोई पाप ना किया हो वही इसे पत्थर मारेगा आए बाहर आओ दर्वाजा खोल घर में क्या छुपकर बैठी है बाहर क्यों नहीं आती है निकल बाहर देखिए प्लीज आप लो मेरा घर मत तोड़िये उस लड़की वो घर देने से पहले सोचना चाहिए था ए बाहर दर्वाजा तोड़ दूंगा यह वी आफ तो आउट देखिए दिकल चाहिए तुम यहां एक प्लेट रह सकती जाए उसे लिए तुम इसे जानते थे तभी इधार आए ना तुम रोज रात को यहां आते हो हम अच्छी तरह से जानते हैं अगर तुमने यहां कोई गिनावनी हर्कत की तो तेरे टुकडे टुकडे करदेंगे हुँ हुँ बहुँ हुँ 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 कर दो वो इस गाउं को छोड़कर कहीं नहीं जाएगी यहीं रहेगी मैं भी देखता हूं तुम लोग क्या करोगे कर दोड़कर कर दोड़कर कर दो सकत है झाल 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 जरा कोई ये गाना बंद कर देगा प्लीज तुम्हें गाना सुनना पसंद है नास्टर फिर अब क्या हो गया मुझे अब गानों में कोई दिल्चसपी नहीं है उस क्लीटस ने जो हरकत की है वो बहुत ही बेहुदा है उस लड़की की वज़े से इस गाउं का नाम खराब हो रहा है उसे यहां लाने की क्या जरूरत थी तुम्हें इस गाउं के सभी लोग जानते हैं कि तुम एक अच्छी औरत हो तुम यहीं पर रहोगी इस तरह से लोगों को डराना धमकाना आजकल का फैशन हो गया तुम्हें गाउं छोड़कर जाने की जरूरत नहीं है तुम यहीं पर रहोगी तुम्हें इस शो के लिए काफी मेहनत करनी पड़ेगी तुम्हें यहां बहुत सारे कपड़े सीने है दुकान से अपने मशीन लेकर आजाओ चाहो तो हेलपर को भी लेकर आ सकती हो बचा हुआ काम तुम कैम्प में रहकर कर सकती हो और यहां पर तुम्हें कोई परिशान करने भी नहीं आएगा तुम यहां पर खुश रहोगी चलब इसकते हैं तुम्हें बहुत ही बढ़िया काम किया है क्लिटस लेकिन हमें किसी भी समस्या का हल मारपीट से नहीं बलकि शान्ति से निकालना चाहिए हां हम पुलिस की मदद ले सकते हैं कोट भी जा सकते हैं इसके लिए गुंडा-गर्दी की क्या ज़रूरत है क्लिटस क्या कर रहे हो छोड़ो उसे क्लिटस फादर इसे यह सब या क्लिटस देखाना आपने मास्टर ने मुझे थपड मारा जब मैंने आपका गला पकड़ा तब क्या आपने पुलिस की मदद ली या फिर गोट गये आपने मुझे थपड मारा न उसी तरह मैंने भी उन्हें अचानक मारा हां मुझे बहुत सारे लोगों को मारना पड़ा बहुत सारे क्रिमिनल्स थे, मेरे पास कोई रास्ता नहीं था हम तुम्हें जब भी समझाना चाहते हैं तुम कोई बहाना बना लेते हो तुम्हें वकील बनना चाहिए, सफाई अच्छी पेश करते हो आपने मुझे बहुत जोर से मारा मास्टर मेरे गाल लाल हो गया है आप शरीफ नहीं लग रहे हो, बल्कि गुंडा लग रहे हो वैसे ये पहली बार है कि मैंने किसी को बिना चोट पहुँचाए ही छोड़ दिया जीसर साब हमेशा हमारे आदमियों को बचाते आए हैं हमेशा उनकी रक्षा करते आए हैं आज भी सबको बचाना है अब थीक है बैठो वह इन्हीं देदो बैठो बैठो कि अब क्लिटर्स को तुरंत अरेस्ट किजिए देखो एक बात याद रखो क्रिमिनल को सुधारने के लिए उससे प्यार से पेश आना चाहिए ना कि जोड जबरदस्ती के साथ मेरे एक्सपीरेंस से ये बात में तुम्हें कह रहा हूँ जब क्रिमिनल मेरा नाम सुनते थे ना तो उनकी हालत खराब हो जाती थी उनकी पैंट गिली हो जाती थी मुझे इतना वक्त हो गया क्रिमिनल को सुधार ते वे लेकिन कोई भी नहीं बदला अब एसे हलात में क्या कहूं मैं मैंने कई लोगों को काउंसलिंग से भी बदलने की कोशिश की, तो सुनो एक काम करते हैं, उसे अपनी कस्टेडी में लेकर उसकी भी काउंसलिंग करते हैं ना देखिए सर, हम पुलिस टेशन में किसी को सुधारने के लिए कंप्लेट नहीं करते, उसे सजा देने के लिए करते हैं अगर आप कुछ नहीं कर सकते, तो मैं आप क्यों उपर जाता हूँ उसकी जरुवत नहीं है, अगर हमारी काउंसिलिंग के बाद भी उसका क्रिमिनल दिमाग नहीं बदला, तो कानून अपना काम करेगा न, अगर यही इश्वर की मर्जी है, तो उसे सजा भुगत ने दो अगर मुझे चोट पहुचाई तो मैं तुमको मारूँगा क्लीटर्स, यह क्या कह रहे हो, हाँ, यह मुझे जान बुश कर जोर से मार रहा है फादर, हमारे बीच पुरानी लड़ाई है, यह उसी का बदला ले रहा है, अहाँ, उसे जोर से मत मारना, सिर्फ ना टक करो, मुझे अंजाने में ऐसा हुआ, आगे से मैं ध्यान रखूँ हाँ, ठीक है, चलो, रेड़ी तुम यहूदियों के राजा हो, यह आप कह रहे हैं, मैं नहीं कह रहाएं, मुझे नहीं लगता इस आदमी ने कोई अपराद किया है, शही कहा, आप लोग सब इसे यह कहकर मेरे पास लाए, कि दिस आदमी ने अपराद किया है, आपने जैसा बताया, वैशा मुझे इसके के लिए गवाब बनकर आया हूं कि तुम सिर्फ इमांदार बनो तभी मेरी आवाज सुनोगे सार उसे अरिस्ट कीजिए सर और आप ही अमारे जीसे से सबकी रक्षा कीजिए ना थैंक्यू सर नमस्कार आप इस प्रोग्राम को शांदार बनाई मैं अपने परिवार के साथ इस शोग को देखने जरूर आँगा वैसे यहां को प्राब्लम तो नहीं है ना नहीं कुछ में अगर आपको पॉलिस की जरूरत पड़े तो आप मुझे आपके फोन कीजिएगा मैं तो बस यहीं आ गया था यहां पर सुनकर मैं चलूँ अच्छा लगा प्रेज दा लॉर्ड कर भी आपने उसे अरेस्ट क्यों नहीं किया उसका रूप देखकर मैं उसे अरेस्ट करने की हिमत नहीं कर पाया अगर उसे अरेस्ट करना जरूरी है तो उसकी दाड़ी और बाल काटकर उसका रूप बदल कर उसे मेरे पास लिया आप मैं अरेस्ट करना दिल जो चाहे वो करो चलो बाई चलो और सार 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 जीप सार रुकिये सार जीजस तुम्हारा नाम क्या है बेटा मोहन के आप सच में जीजस है सुनो बेटा यहाओ यहाओ क्या मंजुनाथ उंगली दिखा कर तुम जीजस की नकल कर रहे हो जीजस की नगल नहीं कर रहा हूं कर रात को जब मेरी भीवी ने मुझे घर से बाहर निकाल दिया था तब मेरी उंगली दर्वाजे में फज गई थी लेकिन उसनी तुम्हें घर से क्यों निकाला है इसलिए कि वो मुझे पर शक करती है वह हमेशा कहती कि मैं लड़कियों के इसमें बैठा रहता हूं सॉरी अब बताओ मैं क्या करूं वो नहीं चाहती कि मैं तुम लोगों से बात करूं तो ठीक है तुम हमारे साथ स्टेज पर ही बात करो दुनिया को लगता कि मैं और मेरी वीवी एक दूसरे के लिए हम एक ही प्लेट में खाते हैं एक ही बिस्तर म घर आप फिर मैं बताती हूं तुम्हें आज तो हो गई मेरी एंह हैं ओके ओके कि गड़ी लोखो चलो यहां से लगता है बहुत बड़े हो गए हो मामला सीरियस है अरे सुनो तुम्हें बताओ क्या करूं अरे बोलो बोलो कोई तो आइडिया दो अरे यह भी कोई सीरियस मैटर है क्या ऐसा कौन लड़का होगा जिसकी गल्फरिंड नहीं है तुम चुप क्यों हो बोलो यह कह रहा है कि यह उसे भूल नहीं सकता ओ माँ भी साथ है पिर इंतिजार कि इस बात का तो फिर जल्दी से इसकी शादी करवा देते हैं क्या बोलते हो ठीक है अगर आज के बाद तुम रिहरसल कैम्प गए तो मैं भूल जाओंगा कि तुम मेरी कलावते बेटे हो झाल यहां सब अच्छे घर की औरते हैं तुम जरा तमीज से नहीं बैठ सकते हो क्या वह ऐसा है क्या लो धोती खोल देता हूं अब बताओ क्या करना है यह इश्वर कोई ऐसी अरकत कैसे कर सकता है कितना बेशर्म आदमी है पर जब मैं जीजस की बारे में सोचती हूं तो मुझे इसका ही चरा दिखाई देता है तुमने मेरी बात नहीं मानी ना भॉल जाओंगा कि आप पादर है आप अच्छे परिवार के लोगों को मर्दों को जाल में पचाने के लिए तुमने अपनी बेटी को डंसर बनाया है जबान सभाल कर बात करो कैम्प में इस तरह की बाते मत करो अगर आपने इसे कैम्प में एक्टिंग करने दिए तो ना ही यह कैम्प रहेगा ना यह शो होगा चला है अरे लेकिन प्रकेश्ट अब कर दोने देए पापा मेरी बात तो सुने है तब जब गाडिया मैं पापा वो लो कितने गलत तरीके से पेशा रहता है मां बोलो बेटा मैंने बहुत इच्छी पढ़ाई की मैं अपने क्लास में फर्स्ट आया लक्षमी भैं यहां पर तुम दोनों को अपने साथ लेने आया हूँ मैं कहीं नहीं जाओंगी तुम्हारी वज़े से मेरी जिन्दकी में बहुत प्राव्लम्स हो चुकी है अब मैं किसी भी तरह जी लूँगी तुबारा मुझसे मिलने मत आना लोग सही कह रहे थे तुम्हें एक नया बॉइफरेंड मिल गया है न अन्जाम भुगतना होगा कि अधिक कुई प्राव्लम है क्या नहीं आपका प्राव्लम वापस में शुलज गया इसलिए बीच में निया चलिए चलो कि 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 तुम मुझे हरा सकते हो क्यों नहीं हरा सकता है इस इस ने थमकी दी कि कि मुझे तो लगता है वो उसका पती था वाई का उन था और उसने थमकी क्यों दी हां हरे आखिर तुम मेरे सवाल का जवाब क्यों नहीं दे रही हो भाई टेंशन लेनी के ज़रूरत नहीं है वो उसका पती ही था उसने रास्ते में रोका ना इसलिए इतने घुसे में लग रही है हम ईता है rioगता है कि उपुथर है अ प्यूब इयक है आपकार है दिटनाओ है दिटनाओ अरे क्लीटेस एक बात बताओ तुम्हें हम लोग जब रेजिस्टर के आफिस पहुंचे तब उस समय इसका मुझ देखने लागता है और वैसे भी वो शादी के खिलाफ होता तो भी क्या करता इनकी शादी तो वैसे भी हो चुकी है और अब वो अपने बेटे को धमकी क्लीटेस को बता दीजी कि आप उस डीएसपी के बारे में नहीं जानते आप तो हम में से कोई भी स्टेज पर जाकर एक्टिंग नहीं कर पाएगा भाई हमारी गाड़ी आ रहे होगी हम लोग जाए क्या हाँ तुम लोग जा सकते हम किसी और दिन जरूर आएंगे शादी का खाना खिलाओं है कि अगया है कि अगया है कि अगया है कि नहीं जोश से नहीं होश से काम लो के खिलाफ सोच समझ के कुछ करना पड़ेगा मैं उसे बहुत अच्छी तरह से जानता हूं अगर हमने कुछ किया तो हम लोगों का भांडा फोड़ देगा और ये मीडिया और आखवार वाले तो ऐसी संसनी खबर का इंतिजार करते हैं उसका मामला क्लोज नहीं करेंगे त आप मेरे ऊपर छोड़ दीजे मैं उसके रिहर्स्टल कैम्प में आर लगाकर सब कुछ खत्म कर दूंगा चला आजाओ देखते हैं उसे तुम इतने गुस्से में क्यों हो तेरी तो रुख जाओ मैं इस कभी ने को मैंने कहा ना रुख जाओ अब इने जाने दो सेर मुझे तो लगा वो लोग मुझे ढूंड रहे हैं इसलिए मैं यहाँ पर आ गया सर आपके बेटे ने अपनी प्रेमिका सर शादी कर ली आप पर आस्मान तूटकर गिनने वाला नहीं है सर आपने भी तो अपनी पत्नी से इसी तरह शादी की थी तो फिर बेटा क्यों नहीं बाप की तरह करेगा जाने दीजे सर और मैं नहीं चाहता था कि आपके ये भाड़े के टट्टू वहाँ आकर कोई तमाशा करें आपको जो भी करना है वहाँ आप इधर ही कीजिए वहाँ आकर उन्हें परेशान मत कीजिए वो मेरा एकलौता बेटा है तुमने मेरी बेज़ती की है और मैं इसका बदला तुमसे लेकर रहूँगा वक्त का इंतिजार में अभी तुम जाओ मुझसे बदला लेने के बारे मैं मस सोचना सर क्या है कि आशकल मैं बहुत शरीफ हो गया हूँ क्राहिस्ट का रोल कर रहा हूं न सर सर मैं आपको एक बात बताओ मुझे किसी भी बात का डर नी सिरफ एक ही बात का डर है कि कहीं मैं पुरानी बाते खोल दूगा तो आप जेल चले जाएंगे मैं इश्वर से प्रात्ना करता हूँ कि मैं पुरानी बातों को भूल जाओं चलता हूँ सर क्या है कि मेरे क्लाइमेक्स सीन का वक्त हो गया है क्या कहां तुम्हें उस बड़े आपनी का सर चाहिए तुम उसे कुछ और भी मांग सकती हो जैसे की हीरे मोती जवारात वगेरा वगेरा मुझे जो चाहिए था वो मैंने बता दिया है मुझे उस योहान का सर चांदी की थाली में चाहिए अगर तुम्हारी यही चाहिए तो तो सर किस्में रखा था मैंने तो इसी तरफ रखा था मास्टर कहीं कोई चुला जाए वह यहाराका सर चलो मैं उसे ढूंड ता हूं इस तुम्हें उhan a CAR लिया और किसका योहाना का मुझे की तुरुन फैराख मैंने नहीं लिया स this कि कोई खेलता है क्या मुझे दो कही तो लेकर नहीं उड़ी गया उस सर को पता है लो मिल गया तो फादर आप सर को लेके आथे प्रेयर करने के लिए लेकर गया चुपरो क्या बक्वास कर रहे हो तुम इसे समाल कर रखो ड्रामा शुरू होने के पहले इसे फिर से मत खो पर देना ले जाओ अब लॉकर में रखना पड़ेगा को कि अब है कि अब है कि अब है कि देशेंट चोड़ दीजिए ना चुर्ण दीजिए छोड़ो पकड़नी की जरूवत नहीं है उसमें प्रभ लीट दो नहीं तो उसे पोलिशें करवाने दो हटो हटो क्या हुआ क्या हो रहा है यहां फिर शोराप पी कर इतनी रात मेरे घर में घृतिया था पहने आपसे ना में कहीं चली जाती हूं अरे कि यह क्या करनी जा रहे हो छुप रहा है अब मैंने तुम्हें कितनी बाद समझाये लेकिन समस्ती नहीं अपनी मनमानी करते हो इंसानिय2020 का रोल करने के लिए पर कर्म शैतान के हैं बंद करो बंद करो यह अब sed जल सकते अब हम यह प्रोग्राम ही नहीं करें इस वज़े से जो नुक्सान होगा बेजिती होगी मैं सहलूँगा मैं इस बात के लिए चर्च और विशप के सामने जाकर माफी भी मांगनूँगा सुबह होने से पहले ही तुम सब यहां से चले जाओ हम इस कला से अपना गुजारा करते हैं यह हमारी रोजी है हमारी कमाई बंद करवा कर आप तो तुम खुश हो नौ फ्पड़्या नौ खादर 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 फादर, कल रात में उसके कमने मुझसे परिशान करने के लिए नहीं गया था, मैं उसे, मैं उसे पहले से जानता हूँ कसम खाकर कहता हूँ, मैं उसे पांच-छे साल पहले से जानता हूँ, मेरा यकीन कीजिए हमारे एरिया की वही ओरत है जिसने मेरे खिलाफ पुलिस कंप्लेंड की थी अरे लकडियां और दो ना डालने के लिए इसमें अभी ठीक है अब यह आगे तेस्ट तो करो मजा आया ना क्लीटस मजा नहीं आया मजा नहीं आया इसमें दमी नहीं है अधिलिटस चलो मेरे साथ अरे यह सब क्या है सारी यह सब हम लोग अपनी रोजी रोटी के लिए कर रहे हैं अभी चलो साथ में अरे सर्थ अरे सर्थ तुमने पुलिस कंप्लेंड की थी ना तुम्हें आने के बाद देखता हूं बेटी तुमने पुलिस से क्लीटस को क्यों अरेस करवा दिया यह तो बताओ आप दिन भर उसकी अज़े पर शराब पीते हैं इसलिए आपको दुख हो रहा है ना मैं उधार से शराब लेके आता था अब मुझे वो भी नहीं मिलेगी क्या करूं अरे आप बस्त भी करो जाने दो इस लड़ी को है अभी हमारा मस्ती करने का टाइम है अभी भेज नहीं सकते हैं यह बंद करो जाकर आपको क्या हुआ सर चलो सब लोग जीप में बैठो क्यों सर हम तो खेल की बीच में हैं उस लड़की ने कंप्लेंट लिखवाई है वह बहुत परिशान करती है वह है कि यह तुम्हें कहां से मिली क्या नाम लगता है लड़की आपको पसंदे इसलिए नाम पूछ रहे हैं चलो चलो आजाओ आजाओ नमस्ते साब मेरा काम टाइम से खत्म हो जाएगा अगली कमेटी बनने देजिए मैं ये काम पूरा करवा दूँगा नमस्ते कैसे हैं आप यह मेरी शादी का इंविटेशन है जरूर आईएगा जरूर आउंगा ओके यह कितने का है अरे सुनो देखो दूलन होदा हाँ मुझे बढ़े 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 किह से खिरुको में खिरुको नाई क्लिट्रस, मुझेबत मारो, क्लिट्रस प्लीज हाँ थैर में उड़ा झी बत्स कि आया उस लड़की ने मेरे खिलाफ पुलिस कंप्लेंड दी की उसके बाद में उसे बहुत नफरत करने लगा कौन है पिदाजी आप है मैं तुम्हें कुछ बातें बताना चाहता हूँ सब के सामने वो शरीफ आत्मी बनता था लेकिन जानती उसने क्या किया उसके पास मदद मांगने आई एक मासूम लड़की से उसने रेप किया देखा नजाओ उसने मेरी बेटी के साथ क्या किया एक लड़की की इजट जब लूग जाती है तब उससे कैसा लगता है वो तुम्हें भी पता चला चाहिए वो जिन्दा है या मर गई है तुम यही देखने आये हो ना क्यों एक लड़की के हिजट लूट जाती है तो क्या तुम बदला लेने के लिए गड़के नस है दूसरी लड़की के इजफ को लोगे अज़िए उस वक्त मैं अंधर हो गया थो आप चाहें तो मैं वहसे क्या ऐसा लगता है कि तुम उससे शादी करने के लिए तुम्हें क्या लगता है जिस लड़की के साथ तुमने रेप किया उसके साथ शादी कर लोगे तो प्रॉब्मम दूर हो जाएगी कि मैं तुम से नफरत करती हूं चले जाओ यहां से अगे चलके तुम भूगतोगे जिरूत याद रख रहा मेरे दिल के हाय है तुम पर्मात हो जाओगे उसके उस शुराब कम उस पर असर पड़ा और यह बात मेरे दिल में चुपते रहे उसने अभी तक शादी नहीं किया वो सबसे कहती है उसका पती अभी इस दुनिया में नहीं है फिर उस मर्डर की वज़े से मैं जेल चला गया जेल से छूटने के बाद मैं उससे मिलने उसके घर किया लेकिन बदनाम हो जाने की वज़े से वो उसेरिया को छोड़ कर कहीं चली गई थी मैं उसे ढूंडते वे जिधर भी जाता था वो वहां से चली जाती थी मुझे पता था कि वो यहां है इसलिए ड्रामा में काम करने के लिए मैं तैयार हो गया फादर और फिर अपने बेटे से मिलने के झाल झाल मैं उसे हुआ हुआ यहाँ कि अ एकलिए ये। यहाँ कि वो झाल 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 जीजस ने जेरुसलम के लिए अपना सफर शुरू कि वहां वे जेरुसलम के चर्च में गए चर्च को अपवित्र बनाने वालों को और उसे बिजनस की जगह बनाने वालों को जीजस ने उने वहां से भगाया ये मेरे पिता का पवित्र मंदिर है, तुम लोग इसे बिजनेस की जगे बना रहे हैं, इस बोर्ट पर लिखा है, ये प्रात्ना की जगे है, लेकिन तुम लोगों ने इस जगे को अपने बिजनेस का अड़ा बना लिया है, निकलो यहां से, चलो निकलो इस तरह जीजस लोगों के साथ ही बन गए और सब उनकी इज़त करने लगे, चर्च के प्रीस्ट और राजा के आदमी उनकी हत्या करने के बारे में सोच रहे थे, लेकिन उन्हें जनता से डर था अब तुम कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ परदास्ट करोगे, क्योंकि अभी तुम जीसस हो, इस रानिंग शो में ही मैं तुम लोगों की बेज़ती करवाऊंगा गुंदा एक्ट के तहट में तुम्हें आरेश्ट करता हो, सारी जिंदगी जेल में ही कड़ेगी, इसे मारो और जीप में बठाओ क्या करें, क्या चल रहा है, पीछे अटाओ, छलो उसे, क्या करना तुम लोग, उसे गुष मत करो, मैं कहता हूं से छोड़ दो, छोड़ दो, क्या कर रहे हमारा शो रुकना नहीं चाहिए, इन सब के अच्छी तरह पिठाई करो क्या करूप कर रहे हमारा शोड़ या याओ क्या कर रहे हमारा शोड़ दो रहे हमारा शोड़ दोड़ अटाओ हुआ हुआ हुआ! हुआ हुआ हुआ! अगर मैं पहले वाला केटे सोता तो मैं तुझे यही पर मार के गार देता लेकिन मेरे इस रोल ने मुझे सब कुछ बरदाश्ट करना और माफ करना सिखा दिया शोख खत्म होने के बाद मैं कहीं भी चलने को तयार हूँ शोख खत्म होने तक हमें मत रोकना मेरी बात सुनो मैं तुम लोगों को एक सची बात बताता हूँ तुम लोगों में से ही कोई एक मुझे दोखा देदा यह कि कहा हमें ऐसा की सब्सक्राइब में सुन्क हो स्ब्सक्राइब लुम जाएब निरम लोगों में वोगों बाल उन्सक्राइब लुम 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 क्मम लुम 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 झाल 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 कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो dad खखच्च पचाली तूधर था सचमने जैसे सिरूपया पुट है झाल, तूसका परणी लगंडरो फिलिए ऑली वाना झाल, चुट तक अजोर किंत पर दो फाउखने पिलिए जाएगा है, तुटो हैं जे हुआ हैं भाल, जय को जोगंना नामे जगने जाल, यहा हैं जाल, ज हाँ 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 हो ते रे दाँ हाँ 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 वाँ लाइक शोड़ूंगा तुझे है रुप आउसे लाइक शोड़ूंगा वाइक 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 ठलो ठाफ ज हो ब दो जाफ जजपकर लिए इवानThere लो जह जजभ जाफने वे UP क्वश्चरू जजब कर द Михश जब क्वशर जजभ जजब अईजडंत का ल窮 हुछ जजगे जब ईजब हाफ जब एपधने डश्धकर वे लो जだु़ कि अे बार से बार से अबार से दुर। CTLITUS क्या क्या व्राइब CTLITUS क्या हुआ क्या व्राइब कि मुझे मेरे पापों की सजा मिले गई अरे जल्दी से कोई कार लेकर आओ अभी तक विंटिलेटर पर है दो दिन हो गए अभी तक वो होश में नहीं आया है डॉक्टर्स कुछ भी नहीं कह पा रहे हैं सब को उसके लिए प्रे करने को कह रहे हैं नहीं क्लेटर्स को कुछ नहीं होगा वो वापस आ जाएगा क्राइस्ट की तरह तीसरे दिन वो वापस जरूर आएगा क्राइस्ट वापस आएगा गो जो भाल जाओ। क्या पाथ है बहुत बढ़िया क्लेटस शो शान्दार था क्या पाथ है